हाय गाइस, केवल दो दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था कि pepe coin एक बड़े ब्रेकआउट का इंडिकेशन देता नजर आ रहा है और वैसा ही हुआ। लगभग 24 आवर्स में इसने 140% की ग्रोथ दिखा दी है। उसी के साथ में यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें तो 94% की ग्रोथ हमें यहाँ पर भी देखने को मिलती है और साथ ही में Price Prediction भी इस कॉइन से रिलेटेड काफी अच्छे लगाए जा रहे हैं। कोई रीजन नहीं था इस पंप का। बिटकॉइन ऑलमोस्ट 57,000 डॉलर्स को टच कर गया, जिस वजह से पेपे का प्राइस भी इवेंचुअली पंप होता दिखाई दिया। तो आज के इस वीडियो में हम इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे, जानेंगे कि किस तरह से पेपे आने वाले समय में अच्छा खासा पोटेंशियल रख सकता है या फिर नहीं। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इसी के साथ में crypto से रिलेटेड इसी तरह के वीडियोस को देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल द Crypto Byte को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम प्रीमियम सिग्नल्स आपके लिए बहुत ही लेजिट तरीके से जल्द से जल्द लेकर आने वाले हैं। तो इस ग्रुप का लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप जाके ज्वाइन जरूर करें। हेलो दोस्तों, welcome to the Crypto Byte. और आज का ये शॉर्ट वीडियो है pepe coin के बारे में, जो कि करंटली काफी ट्रेंडिंग टोकन है, मोस्ट गेनर्स के लिस्ट में शामिल है। सबसे पहले नंबर पर आपको इस कॉइन का नाम देखने को मिलेगा मोस्ट गेनर्स की लिस्ट में कॉइन मार्केट कैप के अंदर। और यहाँ पर ये कॉइन पिछले 48 आवर्स के अंदर 140% की ग्रोथ दिखा चुका है। ट्रेडिंग वॉल्यूम भी हमें कल के दिन ऑलमोस्ट टू हंड्रेड, ढाई सौ परसेंट से इंक्रीज होता हुआ नजर आया था। उसी के साथ में यहाँ पर रीजन कुछ नहीं था, जैसा कि मैंने बताया बिटकॉइन का प्राइस पंप हुआ, जिस वजह से पेपे भी पंप होता दिखाई दिया। इसने अपने प्राइस में इतनी ग्रोथ दिसंबर मंथ में दिखाई थी, लेकिन उसके बाद कोई भी ग्रोथ देखने को नहीं मिली थी, कोई बड़ी ग्रोथ देखने को नहीं मिली थी। हालांकि मार्केट के ट्रेंड्स को ये जरूर फॉलो करता नजर आ रहा था। फिलहाल की जो सिचुएशन है आप देख सकते हैं, यहाँ पर मार्केट कैप के मामले में भी ये coin doge coin, Shiba Inu coin और बोंग कॉइन को भी पीछे छोड़ चुका है और मार्केट कैप के मामले में सबसे पहले नंबर पर हमें आता दिखाई दे रहा है। 801 मिलियन डॉलर्स का मार्केट कैप इसका पूरा हो चुका है। तो ये एक बहुत ही बड़ी अपडेट है। उसी के साथ में सोलाना बेस्ड जो मीम टोकन्स है बोंग कॉइन और डॉगवी फैट, ये दोनों ही टोकन्स ऑलमोस्ट 15 टू 45% तक पंप होते दिखाई दिए शिबा इनु के प्राइस में। और बाकी सभी मीम टोकन्स के प्राइस में हमें कल के दिन ग्रोथ देखने को मिली थी, लेकिन सबसे पहले जो पंप हुआ था वो pepe coin ही था। Price प्रेडिक्शंस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर इस कॉइन से रिलेटेड 2025 के लिए लगभग एक रुपए जाने के Price प्रेडिक्शंस लगाए ही जा रहे हैं, जैसा कि हम जानते हैं। लेकिन जो मैक्सिमम Price Prediction हमें देखने को मिलता है वो लगभग एक डॉलर के आसपास देखने को मिलता है। हालांकि इस कॉइन का एक डॉलर तक जाने का जो टारगेट होगा वो बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि सप्लाई काफ़ी ज़्यादा है। और यूज़ केस से बात की जाए तो पेपे का यूज़ केस इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है, क्योंकि ना टीम एक्टिव है ना फाउंडर एक्टिव है, जिस वजह से ट्रस्ट जो है वो ये गेन करने में सक्सेसफुल नहीं हो पाया। उसी के साथ में अगर मैं बात करूँ तो इसको लॉन्च होकर ही लगभग 10 महीने पूरे हो चुके हैं। 10 महीने पहले इसने अपने ऑल टाइम हाई को भी अचीव किया था, जो कि था लगभग zero point zero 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 three rupees के आसपास। 40% से एक कॉइन अपने ऑल टाइम हाई से नीचे चल रहा है। और ऑल टाइम लो की बात करूं मैं तो यहाँ पर 5 जीरोस के साथ 2 की सीरीज पर मार्केट में इसने एंट्री ली थी। तो कहीं ना कहीं दो जीरोस को ये अपने प्राइस में किल करता नजर आया लगभग 10 महीनों के अंदर, जिस वजह से इन्वेस्टर्स इस कॉइन को लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बढ़िया टोकन मान रहे हैं। अब क्या ये भरोसे के लायक है, क्या इस पर भरोसा किया जा सकता है लॉन्ग टर्म के हिसाब से? तो देखा जाए तो काफी सारे एनालिस्ट यही कहते हैं कि आप सभी का पैसा लेकर ये भाग जाएगा, बहुत ही ज्यादा स्कैम कॉइन है ये और इस पर ट्रस्ट करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। अगर आप अपने फालतू के फंड को इन्वेस्ट करते हैं तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप पूरी उम्मीद लगाकर कि एक रुपये जाएगा ही ऐसे फंड को पेपे में इन्वेस्ट करते हैं तो कोई फायदा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ट्रस्ट करना इस कॉइन पर बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। उसी के साथ मैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर बेशक आप इसको आगे बढ़ता देखेंगे, लेकिन हो सकता है ये कॉइन डंप भी हो जाए, इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। तो यहाँ पर पूरी तरह से एक टेक्निकल एनालिसिस और एक अच्छा खासा प्रोजेक्शन लगाना नामुमकिन है इस कॉइन से रिलेटेड। मैंने खुद पर्सनली केवल हंड्रेड डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट ही PEPE token के अंदर किया है, उससे ज़्यादा मैं ना सजेशन दूंगी ना मैं आपको करने बोलूंगी। मीम टोकन्स में अगर मैं बात करूँ तो केवल ten percent of your portfolio he invest करिए और ऐसे फंड को इन्वेस्ट करिए जो आपके बिल्कुल काम का है ही नहीं, आपने दान कर दिया है ऐसा समझकर इन्वेस्ट करिए और जितना जल्दी हो कॉइन से एग्जिट लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की अपडेट PEPE coin से रिलेटेड। होप आपको मेरे इस वीडियो ने पेपे से रिलेटेड करंटली सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दी होगी। अगर दी है तो आप इस वीडियो को Like कर सकते हैं, हमारे चैनल द Crypto Byte को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही में यहाँ पर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर हम इसी तरह की अपडेट्स आपके लिए लेकर आते हैं, काफी सारे न्यूज और गॉसिप्स आपको प्रोवाइड करते हैं और इसी के साथ में यहाँ पर हम अपना प्रीमियम फ्री ग्रुप भी लेकर आने वाले हैं, जिसका आपको नोटिफिकेशन इसी ग्रुप पर मिलता रहेगा और काफी सारे सिग्नल्स आपको यहाँ पर भी मिलते रहेंगे, वो भी पूरी तरह से फ्री में। तो इस ग्रुप का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप जाके ज्वाइन जरूर करें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे crypto की नई अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।